तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं कि कहते हैं कि ये एक स्पेस शिप है जो ऑलरेडी सर्कुलर मोशन में था यार, बात समझ में आ रहा है। और एक स्पेस शिप है ऑलरेडी we not orbital velocity से या वी इनिशियल, जिसकी वैल्यू हो जाएगी जी एम और अंडर रूट आर। क्यों? क्योंकि बहुत पास था, अर्थ के बहुत पास था, तो ये जो हाइट है वो आर के इक्वल हो जाएगी। तो ये, ये जो हाइट है that is height H approach to zero, तो ऑर्बिट जो हो जाएगा वो आर प्लस एच और एच अप्रोच टू जीरो है, ठीक है, तो स्मॉल आर की वैल्यू आर के इक्वल हो जाएगी। ये बात आपको समझ में आ रहा होगा। सर्कुलर ऑर्बिट में एक सैटेलाइट चल रहा था, अच्छा खासा ज़िंदगी जी रहा था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। लेकिन हमने क्या करना है कि एक एडिशनल वेलोसिटी देना है इस सैटेलाइट को, सो दैट इस satellite overcome the gravitational pull of earth. अरे भाई इसका क्या मतलब होता है कि ग्रेविटेशनल फील्ड को ही छोड़ दे, तो ये चला जाएगा इन्फिनिटी को, ग्रेविटेशनल फोर्स इस पे जीरो लगने लगे, तो ये जो सैटेलाइट है वो कहाँ चला गया, इन्फिनिटी को। तो ये एडिशनल वेलोसिटी मतलब डेल्टा वी, कितनी एडिशनल वेलोसिटी दे दिया जाए जिससे वो इन्फिनिटी को चला जाए। तो सबसे पहले कितनी वेलोसिटी था, जी नॉट। तो चलो मान लो इसको कुछ वेलोसिटी भी दे दिया गया, पहले वो आराम से मज़े से वी नॉट से चल रहा था भाई ऑर्बिटल वेलोसिटी, तो अब न, अब इसको मैंने भी वेलोसिटी दे दिया और ये इन्फिनिटी पे चला गया। तो जब इन्फिनिटी पे चला गया तो अब मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगा देता हूँ, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। तो अगर मैं अब एनर्जी कंजर्वेशन लगा दूँ तो mechanical energy at the point initially must be equal to mechanical energy finally. तो इनिशियली हमने इसको कितनी वेलोसिटी दे दिया, हाफ एम वी स्क्वायर और G M over R potential energy sum of kinetic plus, finally infinity पे जस्ट पहुंच गया क्योंकि मेरा वेलोसिटी मिनिमम है। तो यहाँ से जो वेलोसिटी देखोगे वो two G M under root R आ जाएगा, जो कि इसके वेलोसिटी के बराबर है, ठीक है। That is the final velocity. ये फाइनल वेलोसिटी आपने इतना दिया तो सैटेलाइट इन्फिनिटी पे चला गया। भाई पहले सौ से चल रहा था, अब हमने इसको डेढ़ सौ दे दिया, तो एडिशनल कितना दिए, मतलब ज़्यादा कितना दिए, इस चीज़ की कैलकुलेशन करनी है। तो जो एडिशनल वेलोसिटी हमने दिया, हाँ एडिशनल वेलोसिटी, उस एडिशनल वेलोसिटी की अगर मैं वैल्यू निकालूंगा तो वो जो एडिशनल वेलोसिटी है वो डेल्टा वी के इक्वल है। तो V final minus V initial, तो वी फाइनल वो आ जाएगा two G M under root ये वाला, और V initial is equal to minus G M under root R ये वाला। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा जी एम अंडर रूट ये वाला और ब्रैकेट में रूट टू माइनस वन यहाँ से कॉमन ले लिए फाइनली। तो this is the change in velocity. और ये जी एम ओवर आर ये वाली जो वेलोसिटी है कुछ नहीं, जी एम की value G R square under root रखोगे और आर अंडर रूट रखोगे फाइनली, तो ये आ जाएगा रूट टू माइनस वन के इक्वल आ जाएगा। फाइनली थोड़ा और सुंदर तरीके से लिखो तो जो एडिशनल वेलोसिटी दिया गया डेल्टा वी उसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी जी आर अंडर रूट और रूट टू माइनस वन। अगर ये एडिशनल वेलोसिटी मतलब पहले एक सौ सौ से चल रहा था, मान लो भी इनिशियल सौ किलोमीटर पर सेकेंड था, तो जो भी फाइनल आ जाएगा मान लो 120 किलोमीटर पर सेकेंड, तो जो एडिशनल आ जाएगा वो 120 माइनस हंड्रेड दैट इज डेल्टा वी की वैल्यू 20 मीटर किलोमीटर पर second. This is the additional velocity. तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा और आपको अगर बहुत मज़ा आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ यार शेयर करो। Support me for free education of the, uh, physics. और धीरे धीरे अगर मैं ग्रो किया तो सारे सब्जेक्ट डालूंगा। Thanks for watching this video.